Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो समय आ चुका है उस खास और अहम मौके का जिसकी आप प्रतीक्षा कर रहे थे, और ये हम करने जा रहे हैं पेपर सॉल्व मध्य प्रदेश बोर्ड माध्यमिक शिक्षा मंडल भोपाल का वर्ष 2022-23 जो सत्र चल रहा है उसका फिजिक्स का पेपर हम सॉल्व करने जा रहे हैं मित्रों। ओके, अभी मैंने पेपर को देखा है कि आ, पेपर को देखा हमने, पेपर जो है बेहद बहुत अच्छा पेपर आया है। पेपर की सॉल्व करने के बाद थोड़ा सा लगा कि हाँ, इस बार माध्यमिक शिक्षा मंडल भोपाल ने बहुत ही अच्छा ट्रिकी और थोड़ा सा ऐसा पेपर बनाया है जिससे कि पढ़ने वाले बच्चों का थोड़ा सा ये कहना चाहिए जो वाकई में रटंत से ज़्यादा सही मायने में जो पढ़ाई कर रहे हैं उन बच्चों को थोड़ा सा यहाँ पे सफलता मिलेगी और जो रट रहे हैं उनको कहीं ना कहीं परेशान होना पड़ेगा। आइए तो स्टार्ट करते हैं मित्रों। पहला क्वेश्चन है, एक माइक्रोकुलाम में कितने इलेक्ट्रॉन्स की संख्या होती है? तो आप लोग जानते हैं कि एक कुलाम में होते हैं आवेश कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, 6.25 इंटू टेन की पावर 18 इतने इलेक्ट्रॉन होते हैं एक कुलाम में। ओके, तो यहाँ पर आपसे माइक्रो कुलाम बोला जा रहा है, तो वन माइक्रो कुलाम आ चुका है, तो 6.25 इंटू टेन की पावर 18 और मल्टीप्लाई बाई माइक्रो का मतलब टेन की पावर माइनस सिक्स हो गया है यहाँ पे। ओके, तो six point two five into ten की पावर 18, तो यहाँ पर देखिए कुछ मिस्टेक हो रही है। ओके, और यहाँ पे जो ऑप्शंस में गलती दी गई है तो इसको सॉल्व करने पर आएगा हमारे पास 6.25 multiplied by ten to the power 12 electrons होंगे। तो ऑप्शन में देखिए 10 की पावर 12 कहीं भी नहीं है, 6.25, तो ये तो हो नहीं सकता, ये भी हो नहीं सकता है। तो सबसे करीबी आंसर इसका डी है। तो जिन लोगों ने डी लगाया होगा उनको पूरे पूरे मार्क्स मिलेंगे और जो लोग डी नहीं लगाए होंगे उनको मार्क्स नहीं मिलेंगे। तो मतलब ये है कि जो करीबी आंसर होता है आप उसको लेकर के जाइए। आइए देखते हैं अगला है, किसी विद्युत द्विध्रुव की आर दूरी पर विद्युत क्षेत्र अनुक्रमानुपाती होता है। देखिए यहाँ पर अक्षीय निरक्षीय स्थिति नहीं पूछी गई है, एक्सियल एंड इक्वेटोरियल पोजीशन नहीं पूछा गया है। आपसे ये नहीं कहा गया है कि आप अक्षीय स्थिति में बताइए, आपसे ये नहीं कहा गया है कि आप निरक्षीय स्थिति में बताइए, आपसे ये कहा गया है कि आप आर दूरी पर बताइए। तो जनरली इस डेरिवेशन को करने के लिए हम क्या लेते हैं, हम यहाँ से आर डिस्टेंस पर कोई पॉइंट पी ले लेते हैं और इस पे हम इलेक्ट्रिक फील्ड निकालते हैं क्योंकि हमसे विद्युत क्षेत्र पूछा गया है। ओके, तो इसका विद्युत क्षेत्र का एक सूत्र हुआ करता है, उसके हिसाब से मैं बताता हूँ कि यहाँ पे विद्युत क्षेत्र किस तरीके से निर्भर करता है, इसको हम जानेंगे। ओके, आइए। ओके बच्चों तो देखिए इसका जो फॉर्मूला होता है वो मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। इसका फॉर्मूला आप लिखेंगे ये विद्युत क्षेत्र का E is equals to one by four pi epsilon naught okay P upon R cube P upon R cube and under root bracket में होता है ये three cos square theta plus one three cos square theta plus one तो ये करेक्ट आंसर है इसका। ब्रैकेट में three cos square theta plus one तो यही इसका विद्युत क्षेत्र है। और आप ध्यान से देखिए जो यहाँ पे विद्युत क्षेत्र है वो आर क्यूब के व्युत्क्रमानुपाती वेरी हो रहा है, बदल रहा है मतलब E is inversely proportional to R cube. तो जिन लोगों ने किताबें पढ़ी हैं डिटेल में, उनका आंसर यहाँ पर आ जाएगा। ई जो आएगा यहाँ पे inversely proportional to R cube यहाँ पे आएगा। तो यहाँ पे वन मार्क्स ले जाएँगे जो बच्चे आर क्यूब करके आए हैं। साथ ही साथ मैं आपको यहाँ पे एक बात और जोड़ना चाहूँगा कि यदि आपने विद्युत क्षेत्र निकाला है तो E inversely proportional to R cube है। यदि यहीं पर विद्युत विभव आता बच्चों तो V inversely proportional to R square आता है। अगर यही क्वेश्चन विद्युत विभव का होता तो यहाँ पर ये आर स्क्वायर हो जाता। ओके, विद्युत क्षेत्र में आर क्यूब है और विद्युत विभव में आर स्क्वायर चलता है। अपने मोबाइल की ब्राइटनेस बढ़ा लीजिए प्लीज़, यदि ये आपको नहीं दिख रहा है तो ब्राइटनेस बढ़ा लीजिए। चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं भाई। अगला सवाल क्या कह रहा है? अगला सवाल कह रहा है समविभव पृष्ठ और विद्युत क्षेत्र रेखाओं के बीच का कोण होगा। तो आप जानते हैं कि विद्युत बल रेखाएँ जो होती हैं वो हमेशा समविभव पृष्ठ के परपेंडिकुलर निकलती हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है बी, यानी कि 90 डिग्री। तो समविभव पृष्ठ और विद्युत बल रेखाओं के बीच का जो कोण होता है वो 90 डिग्री हुआ करता है। ओके नेक्स्ट, युवराज अब बाद में आना, चलो ओके। तो ये क्वेश्चन हो गया, आगे बढ़ते हैं। ये भी बन गया अपने पास वन मार्क्स। धनावेशित कांच की छड़ को अनावेशित चालक से, देखिए धनावेशित कांच की छड़ है तो ये आपके पास में कोई धनावेशित कांच की छड़ है, तो कांच की छड़ क्योंकि धनावेशित है और कांच एक जो होता है एक तरीके से कुचालक हुआ करता है, तो इसमें जो आवेश जहां पर है वहीं पर रहेगा, चल नहीं पाएगा। तो आप आवेशित चालक से स्पर्श कर रहे हैं तो कुछ तो पार्ट आवेशित चालक का इसमें टच है, तो जितना पार्ट आवेशित चालक का टच होगा वहां का आवेश इसके ऊपर आ जाएगा। ये देखिए जो भी आवेश इसका टच होगा वो आ जाएगा। इस तरीके से मान लीजिए इसके ऊपर पहले प्लस दस कुलाम था, तो दस कुलाम में से मान लीजिए इसके ऊपर तीन कुलाम आ गया, तो इसके ऊपर कितना बचेगा, प्लस का सात कुलाम। मतलब मानना है अपन को, ऐसा कुछ अपन कोई निश्चित नहीं कर रहे हैं, एक मानने के लिए। तो आंसर देखिए, तो छड़ का आवेश क्या होगा भाई, अल्टीमेटली छड़ के साथ क्या हुआ, छड़ के आवेश चले गए ना, तो छड़ का आवेश क्या हो जाएगा, घट जाएगा। तो जिन लोगों ने घटे में लगाया है उनको बिल्कुल वन मार्क्स मिलेंगे, अन्य में आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे। ताप बढ़ाने पर प्रतिरोध घटता है, तो भैया कह रहा है कि ताप बढ़ाने पर प्रतिरोध घटता है, तो ताप बढ़ाने पर किनका प्रतिरोध घटता है, अर्धचालकों का, क्योंकि अर्धचालकों का जो तापमान कांस्टेंट होता है वो ऋणात्मक होता है, आपने पढ़ा होगा आर जीरो One plus alpha delta theta. तो अर्धचालकों का जो अल्फ़ा होता है वो ऋणात्मक होता है। क्या होता है जी? ऋणात्मक होता है। इसके वजह से तापमान घट बढ़ाने पर प्रतिरोध जो होगा घट जाएगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं। किसी चालक में विद्युत प्रवाह, तो भी तो बच्चों वाला क्वेश्चन है ना भाई। कोई चालक है, चालक में विद्युत प्रवाह क्यों होता है? क्योंकि फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो इसमें मुक्त इलेक्ट्रॉनों के प्रवाह से विद्युत प्रवाह हुआ करता है। ओके, चलिए आइए अगला है। ए क्षेत्रफल वाली कुंडली चुंबकीय क्षेत्र बी के समानांतर रखी हुई है। कुंडली को 90 डिग्री कोण से घुमाया जाता है। तो देखो जी क्या है, ए क्षेत्रफल वाली कुंडली चुंबकीय क्षेत्र के समानांतर रखी हुई है, ठीक है ना जी। तो अगर चुंबकीय क्षेत्र के समानांतर रखी हुई है और कुंडली को 90 कोण से घुमाया जाता है तो चुंबकीय फ्लक्स में कितना परिवर्तन होगा? तो ऐसा समझो कि जब कुंडली चुंबकीय क्षेत्र के समानांतर थी, ये कुंडली है, ओके, ये कुंडली जो है ये चुंबकीय क्षेत्र के कैसी रखी हुई है? समानांतर। ये देखो ये चुंबकीय क्षेत्र जा रहा है, ये बी है। तो अभी इसका क्षेत्रफल देखो कितना होगा, बाहर जाएगा ए। तो यहाँ पे कोण कितने डिग्री है? 90 डिग्री है। तो पहला वाला फ्लक्स निकाल लो, तो फ्लक्स इक्वल टू कितना होता है? बी ए कॉस थीटा। तो पहला वाला एंगल कितने डिग्री? 90 डिग्री। तो कॉस 90 का मान कितना हो जाएगा? जीरो। मतलब जो प्रारंभिक फ्लक्स है वो कितना हो गया? Zero, phi one. Phi two अंतिम फ्लक्स में क्या होगा? कुंडली 90 अंश से घूम जाती है। भैया जब ये 90 अंश से घूमेगी तो नई वाली कुंडली की पोजीशन क्या हो जाएगी? ऐसी हो जाएगी। और इस समय जो इसका अभिलंब होगा वो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में आ जाएगा। देखो यूँ करके आ जाएगा। ये पहले इसका क्षेत्रफल बाहर था, एरिया सदिश, अब एरिया सदिश इसी के सामने आ जाएगा। तो कोण कितने डिग्री बनेगा? थीटा बराबर शून्य डिग्री। तो आपके पास जो नया वाला फ्लक्स निकलेगा phi equal to B A cos कितने डिग्री? Zero degree. कॉस जीरो का मान कितना होता है? वन। तो केवल ये आ जाएगा बी इंटू ए। मतलब अंतिम फ्लक्स कितना आ गया मित्रों? अंतिम फ्लक्स आ गया बी इंटू ए। तो कह रहा फ्लक्स में परिवर्तन कितना होगा? तो भैया फ्लक्स में परिवर्तन, चेंज इन फ्लक्स को डेल्टा फाई बोलते हैं, phi two minus phi one. Change in flux कितना होता है? Phi two minus phi one. तो ये फाई टू है और ये फाई वन है, दोनों को माइनस कर दो। अंतिम फ्लक्स कितना है? बी ए, और प्रारंभिक फ्लक्स कितना था? जीरो। तो आंसर कितना आएगा? बी इंटू ए। तो जिन लोगों ने बी इंटू ए किया है उनका आंसर बिल्कुल सही है, उन्हें वन मार्क्स मिलेंगे, इसके अलावा सबको जीरो मिल जाएँगे। ओहो, तो हमारे ऑब्जेक्टिव यहाँ पे फिनिश हो चुके हैं। बहुत प्यारे ऑब्जेक्टिव आए बोर्ड्स की तरफ से। जैसे मैं कहूँगा बोर्ड्स ने यहाँ पर कुछ अच्छे ऑब्जेक्टिव दिए, जैसे ये वाला क्वेश्चन, तो इसको बोर्ड्स ने बहुत अच्छा काम किया, इसको भेज करके इस क्वेश्चन को डाला है। ये बता रहा है कि अब पढ़ने की ज़रूरत पड़ेगी। Okay, very nice question this is. Okay, ये क्वेश्चन भी बहुत अच्छा है एक तरीके से, ये कंफ्यूज करता है। ताप वाला क्वेश्चन, ये सीबीएसई का ब्रांडेड क्वेश्चन ही आया है, और बाकी ये भी बहुत प्यारा क्वेश्चन है। तो एक बहुत अच्छा बैलेंस पेपर बोर्ड ने दिया है यहाँ पे। आइए प्रश्न क्रमांक दो की बात करते हैं। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहला है, वायु में एकांक धनावेश पर निकलने वाला कुल विद्युत फ्लक्स। तो भैया एकांक धनावेश है मतलब Q equal to कितना है? Plus one.
तो आपके पास जानते हो फ्लक्स का मान कितना होता है, क्यू बाई एप्सिलॉन नॉट. तो भैया आंसर आएगा क्यू की जगह वन अपॉन एप्सिलॉन नॉट, तो इसका आंसर होगा वन बाई एप्सिलॉन नॉट। तो जिन लोगों ने वन बाई एप्सिलॉन नॉट लिखा उनको बिल्कुल मिलेंगे वन मार्क्स। अगला सवाल, दो विद्युत ध्रुवों के बीच की दूरी दुगना करने पर उनके मध्य आकर्षण या प्रतिकर्षण। अरे भैया विद्युत द्विध्रुव हैं तो आवेशों का जोड़ा है, प्लस क्यू है और यहाँ पे क्या है, माइनस क्यू। अब इनके बीच की दूरी दोगुनी करने पर, तो आप जानते हो ना बल जो होता है वो होता है inversely proportional to R square. अब आर की जगह अगर आप दो गुना कर दोगे मतलब टू are कर दोगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ मैं लिख रहा हूँ देखिए, F proportional to one upon two R का होल स्क्वायर, तो दो का स्क्वायर चार कहाँ आ जाएगा, बाहर आ जाएगा और आर स्क्वायर रह जाएगा, मतलब कुल मिला के एक बटे चार गुना, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, एक बटे चार गुना हो जाएगा, क्योंकि आप दूरी क्या कर रहे हो दोगुनी, तो बल चार गुना कम हो जाएगा, मतलब एक बटे चार गुना। चलिए किरचॉफ का द्वितीय नियम, भाई ये तो रटा रटाया क्वेश्चन है, सबको पता होता है कि किरचॉफ का द्वितीय नियम ऊर्जा संरक्षण के नियम पर आधारित है, क्योंकि विभव का बंटवारा होता है और विभव ऊर्जा का ही स्वरूप है। विद्युत धारा घनत्व तो कैसी राशि है भैया, सदिश राशि है विद्युत धारा घनत्व, क्योंकि फॉर्मूला होता है J equals to I upon A, J equals to I upon A, तो I equal to J dot A, तो सदिश और सदिश का जो बिंदु गुणन हो, होता है वो अदिश आता है, करंट अदिश है, इसके लिए J को धारा घनत्व को क्या होना पड़ेगा, सदिश होना पड़ेगा। तो विद्युत धारा घनत्व एक सदिश राशि है, एक मार्क्स। जिन लोगों ने अदिश लिखा है जीरो मिलेगा, जिन लोगों ने सदिश लिखा है एक मार्क्स मिलेंगे। जब विद्युत बैटरी को चार्ज किया जाता है तो इसके सिरों का विभवांतर ईएमएफ से, अरे भैया ज्यादा होगा तभी तो चार्ज होगी बैटरी, बाहर वाला वोल्टेज ज्यादा होगा और अंदर वाला वोल्टेज कम होगा, ठीक है जी, यस। तो जब किसी बैटरी को चार्ज करोगे तो इसके सिरों का विभवांतर ईएमएफ से ज़्यादा होता है। किसी पदार्थ की प्रतिरोधकता के व्युत्क्रम को क्या बोलते हैं भाई, प्रतिरोधकता यानी कि वन अपॉन प्रतिरोधकता क्या होती है, रो होती है, तो वन अपॉन प्रतिरोधकता, इसको इंग्लिश में कंडक्टिविटी बोलते हैं एंड uh, हिंदी में क्या बोलते हैं, प्रतिरोधकता का व्युत्क्रम चालकत्व नहीं होता है, चालकता बोलते हैं, जी हाँ चालकता। और इसे किससे शो करते हैं, इसे सिग्मा से शो करते हैं। केमिस्ट्री में इसको कप्पा बोला जाता है, कप्पा मैंने सुना था, मैंने पढ़ा था जब, इसको केमिस्ट्री में कप्पा बोलते हैं और यहाँ पर इसको चालकता बोलते हैं, ठीक है जी। चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन की दर किसके अनुक्रमानुपाती होती है भैया, सबको पता है ये विद्युत वाहक बल के अनुक्रमानुपाती होती है, अर्थात ई के, ई यानी विद्युत वाहक बल के अनुक्रमानुपाती होती है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक वाक्य में उत्तर दीजिए, किसी गोले के अंदर दो माइक्रोकुलाम आवेश स्थित है, इसके गुजरने वाला संपूर्ण फ्लक्स का मान कितना होगा? भैया तो बहुत आसान से है, इसको बहुत आराम से कर सकते हो आप। Phi is equal to Q by epsilon naught to two micro upon epsilon naught, यही होगा इसका आंसर। सॉल्व करना हो तो कर दीजिए, वैसे एक मार्क्स का तो कोई चिंता की बात नहीं, आप इसको इतना भी लिख के आ सकते हैं।
किस प्रकार के आवेश समूह के लिए विद्युत क्षेत्र दूरी के व्युत्क्रमानुपाती होता है? ओके, किस प्रकार के आवेश समूह के लिए विद्युत क्षेत्र दूरी के व्युत्क्रमानुपाती होता है? कह रहा है भाई साहब कि किस प्रकार का आवेश समूह होगा कि जिसके लिए ये रिलेशन आएगा E is inversely proportional to R. देखिए मानना पड़ेगा भाई, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, है ना, एकदम से अच्छा क्वेश्चन डाल दिया यहाँ पर आपके सामने जो एमपी बोर्ड ने है, बहुत प्यारा क्वेश्चन डाल दिया है। तो इसको यदि आप पढ़ के आएंगे तो ही बना होगा आपको, आपको बना होगा रेखीय आवेश वितरण के लिए। रेखीय आवेश जो वितरण होता है उसके लिए आर दूरी पर विद्युत क्षेत्र कितना होता है आप जानते हैं, एक बटे चार pi epsilon naught into lambda बटे आर ये होता है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? रेखीय आवेश वितरण। ओके, करेक्ट आंसर है रेखीय आवेश वितरण के लिए जो होता है ये एक बटे आर के व्युत्क्रमानुपाती होता है। अपवाह वेग व विद्युत धारा में संबंध तो रटा हुआ क्वेश्चन है भैया, I equal to small N E A V D, ये होता है विद्युत धारा, ये होती है अपवाह वेग और ये होता है इनके बीच का संबंध। आइए अगला क्वेश्चन, एक तार के लंबाई के लंबवत तीन भागों में बांटकर, ठीक है, एक तार को लंबाई के लंबवत तीन भागों में बांटकर तीनों टुकड़ों को समानांतर क्रम में जोड़ने पर नए संयोजन का प्रतिरोध पुराने प्रतिरोध का कितना गुना हो जाएगा? न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, करना पड़ेगा, आइए करते हैं। तो सर्वप्रथम आप क्या करेंगे, एक तार ले लेंगे यहाँ पे, है ना, और एक तार का प्रतिरोध क्या मान लेते हैं, आर मान लेते हैं। तो ये मान लीजिए मेरे पास एक तार है जिसका प्रतिरोध आर है और इसको आपने तीन टुकड़ों में बांट दिया, श्रेणी क्रम में तोड़ दिया, तो आप जानते हैं कि R proportional to L, okay, तो लंबाई तीन हिस्से में टूट गई है, तो लंबाई अगर एल बाई थ्री हो जाएगी तो प्रतिरोध भी कितना हो जाएगा, आर बाई थ्री, मतलब तीन टुकड़े में ये भी आर बाई थ्री, ये भी आर बाई थ्री और ये भी आर बाई थ्री हो गए हैं। अब तीनों को क्या कह रहे हैं भैया, तीनों को आप समानांतर क्रम में जोड़ दो। पुराना प्रतिरोध कितना था, आर था, अब नया प्रतिरोध निकालना है, तीनों को समानांतर क्रम में जोड़ दो, तो ये ऊपर वाला भी आर बाई थ्री, नीचे वाला भी आर बाई थ्री और सबसे नीचे वाला भी आर बाई थ्री, और तीनों को समानांतर क्रम में जोड़ करके आपने कहना है कि कुल प्रतिरोध निकालिए। तो चलिए समानांतर क्रम में आपको पता है कि प्रतिरोध क्या होता है, one upon R equal to one upon R one मतलब R by three plus one upon R by three plus one upon R by three, okay, by three. तो one by R equal to parallel, okay, R parallel equal to कितना हो जाएगा जी, देखिए one upon R by three मतलब three by R plus three by R plus three by R, okay, तो कितना हो गया ये, कितना हो गया नाइन बाई आर, हल करने पे हो गया nine by R, R parallel, तो आर पैरेलल इक्वल टू हो गया आर बाई नाइन, मतलब जो नया प्रतिरोध है वो पुराने प्रतिरोध का नौवां हिस्सा है। तो कह रहा है कि संयोजन में प्रतिरोध पहले का कितने गुना हो जाएगा, तो आर बाई नाइन है, मतलब पुराने प्रतिरोध का एक बटे नौ गुना, तो इसका करेक्ट आंसर है एक बटे नौ गुना, ठीक है जी, एक बटे नौ गुना।
अगला है, एक कुंडली में फेरों की संख्या को अपरिवर्तित रखते हुए कुंडली की कुल लंबाई को दोगुनी कर दिया जाता है। ओके, तो ऐसा करने पर स्वप्रेरकत्व कितने गुना हो जाएगा? देखिए भैया, आपने स्वप्रेरकत्व का फॉर्मूला पढ़ा होगा, उसमें जो एल आता है अपॉन में आता है, एल आता है अपॉन में। तो फेरों की संख्या में परिवर्तन तो किया नहीं गया है, मतलब ऊपर कोई परिवर्तन नहीं आएगा, नीचे बस आपकी कुंडली में फेरों की संख्या दोगुनी कर दी गई, तो एल की जगह कितना हो जाएगा, टू एल। ओके, तो यहाँ पे कुंडली की लंबाई कितनी कर दी गई है, दो गुना कर दी गई है ना, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, एल वन बाई टू आ जाएगा फैक्टर में। इसका मतलब क्या हो जाएगा, इसका मतलब यहाँ पर स्वप्रेरकत्व आधा हो जाएगा। कितने गुना हो जाएगा, एक बटे दो गुना। तो करेक्ट आंसर है इसका एक बटे दो गुना। चलिए अगला क्वेश्चन है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान आवेश पर लगने वाले गतिमान आवेश पर लगने वाले बल का सूत्र। भैया एक समान चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान आवेश पर लगने वाला बल क्या होता है, लॉरेंज बल होता है, F बराबर Q V B sine theta. ये होता है एक समान चुंबकीय क्षेत्र में लगने वाला बल F बराबर Q V B sine theta. जब किसी खुले परिपथ को बंद करते हैं, अच्छा इसमें बहुत बच्चे कंफ्यूज हो गए कि खुले परिपथ को बंद करते हैं, खुले विद्युत परिपथ को बंद किया जाता है तो उत्पन्न प्रेरित धारा की दिशा कहाँ होगी? अरे भैया शुरू में परिपथ खुला था, मतलब स्विच ओपन था, ओके, ऊपर कुछ भी लगा था, बैटरी लगी थी, ये था, और जैसे ही आप स्विच को बंद करोगे, ओके, जैसे ही आप स्विच को बंद करोगे तो मुख्य धारा बहने लगेगी, और ये प्रेरकत्व तो लगा होता है तो इससे क्या होती है, प्रेरित धारा उत्पन्न होती है। अब मुख्य धारा अगर यहाँ आ रही है तो प्रेरित धारा विपरीत दिशा में आएगी, मतलब प्रेरित धारा कहाँ आएगी, आंसर क्या लिखेंगे इसमें, मुख्य धारा की विपरीत दिशा में, मुख्य धारा की विपरीत दिशा। तो इसका उत्तर होगा मुख्य धारा की विपरीत दिशा। तो जो प्रेरित धारा होगी इसमें वो मुख्य धारा की विपरीत दिशा में जाएगी। अब आइए देखिए, इसका बहुत बढ़िया वाला कहना चाहिए इन लोगों ने दिया है, आ, आ, क्या कहते हैं इसको, सही जोड़ी है ना, बहुत प्यारा वाला दिया है। तो आइए सही जोड़ी मिलान करते हैं। कैसे करेंगे सही जोड़ी मिलान? चुंबकीय फ्लक्स घनत्व, देखिए बहुत बच्चे गलत करके आए हैं। चुंबकीय फ्लक्स घनत्व का मतलब बी ही होता है, क्योंकि ये होता है फाई बटे ए, सब लोग जानते हैं कैसे आता है, phi equal to B into A होता है ना, बी डॉट ए, तो बी इक्वल्स टू फाई बटे ए। तो चुंबकीय फ्लक्स घनत्व यानी चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ही होती है, और चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है भैया, टेस्ला। टेस्ला कहाँ है, टेस्ला सबसे नीचे है, तो पहले वाले का आंसर सबसे नीचे लिख दो भैया, टेस्ला। तो फर्स्ट वाले का ये है टेस्ला, ओके, तो फर्स्ट का आंसर है टेस्ला।
दूसरा आंसर, चुंबकशीलता। भाई चुंबकशीलता क्या होती है बताइए। चुंबकशीलता, चुंबकीय प्रवृत्ति दो चीज़ें अलग अलग हैं। तो चुंबकशीलता आपने पढ़ा ना, वायु या निर्वात की चुंबकशीलता पढ़े हो ना, तो चुंबकशीलता को क्या बोलते हैं अपन, म्यू बोलते हैं। तो mu equal to B upon H सामने दिख रहा है भाई, तो दूसरा वाला फॉर्मूला है mu equal to B by H. तीसरा चुंबकीय प्रवृत्ति, चुंबकीय प्रवृत्ति है यहाँ पे, तो चुंबकीय प्रवृत्ति क्या होता है, चुंबकीय प्रवृत्ति काई होता है, काई, ओके। और काई आपको पता है कि काई की कोई इकाई नहीं होती है, काई की कोई इकाई नहीं होती, मतलब ये विमाहीन होता है, ओके, ये विमाहीन होता है। चुंबकीय प्रवृत्ति जो होता है वो विमाहीन हुआ करता है, काई की कोई इकाई नहीं होती है। तो चुंबकीय प्रवृत्ति जो है विमाहीन जाएगा भैया, है ना। और देखिए चुंबकीकरण की तीव्रता, चुंबकीकरण की तीव्रता क्या होता है भाई, चुंबकीकरण की तीव्रता मतलब प्रति एकांक आयतन में बनने वाले आघूर्णों की संख्या, है ना। यस, तो देखिए कैसे करते हैं अपन, चुंबकीय प्रति एकांक आयतन में बनने वाले ध्रुव, चुंबकीय प्रवृत्ति, सॉरी चुंबकीकरण की तीव्रता, इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन इंग्लिश में बोलते हैं, that is equal to M upon V, ठीक है ना, इसको बोलते हैं क्या, एम अपॉन वी, ओके, ठीक है। एम, एम कैपिटल एम मतलब डाइपोल, ध्रुव प्रति एकांक आयतन में बनने वाले। तो एम, एम का कितना होता है, एम्पियर मीटर स्क्वायर, और आयतन का क्या होता है, मीटर क्यूब। तो मीटर स्क्वायर से दो मीटर स्क्वायर कैंसिल हो गए, तो इसका आएगा ampere metre inverse, A M inverse. Yes, तो कहाँ है भैया इसका, ये है ए एम इनवर्स, ये भी हो गया। चुंबकीय फ्लक्स, ओहो सामने लिखा है मगर मिसप्रिंट हो गई है, इक्वल लगाना भूल गया है, तो सी नंबर, चुंबकीय flux phi equal to B into A, ये हो गया। चुंबकीय आघूर्ण, ओके, चुंबकीय आघूर्ण भाई सब लोग जानते हो, M equal to small M multiply by two L, यानी प्रभावकारी लंबाई क्या होता है चुंबकीय आघूर्ण, एम्पियर मीटर स्क्वायर, ओके। तो ये हो गया एम्पियर मीटर स्क्वायर, नीचे से जाइए ऊपर चुंबकीय आघूर्ण का ये, ये वाला, ओके। तो चुंबकीय आघूर्ण की इकाई क्या होती है, ध्रुव प्राबल, ध्रुव प्राबल का होता है ampere metre into two L, मतलब हो जाएगा एम्पियर मीटर स्क्वायर। और फिर फाइनली एम यानी ध्रुव प्राबल की होती है एम्पियर मीटर। तो ये गलती कर दी यहाँ पे, एम्पियर पर मीटर नहीं, यहाँ पे एम्पियर मीटर होगा। एनीवे तो छः मिल चुके हैं तो सातवां तो जाएगा ही। तो इस तरीके से हमारा पहला पार्ट वीडियो का हो चुका है और इसमें हमने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपके सामने पूरे कराए। आपको कैसा लगा कमेंट ज़रूर करिए, आपका कमेंट हमारे मनोबल को बढ़ाते हैं। और कमेंट करके बताइए कि आपको वीडियो का पार्ट पैसा पहला कैसा लगा। थोड़ी देर में आपके सामने वीडियो का पार्ट नंबर सेकंड आएगा, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। हमसे जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।